उन्नीस में मिजोरम आसाम का एक भाग था। मिजोरम के किसान बांस की खेती करने के लिए जाने जाते हैं। बांस के पेड़ में एक खास तरह के फूल आते हैं जो पूरे के पूरे जीवन काल में केवल एक ही बार खिलते हैं। उन्नीस सौ उनसठ में ऐसे ही फूल बांस के पौधे पर खिले हुए थे। 48 सालों में एक बार ये फूल खिलते हैं और जब भी ये फूल खिलते हैं चूहों की पैदावार बहुत अधिक हो जाती है। चूहे इतनी अधिक मात्रा में हो जाते हैं कि वो सारी फसल को खाकर बर्बाद कर देते हैं। उस समय के मेघालय और असम में इसे मऊतम कहा जाता था। जब भी मऊतम की तारीख नजदीक आती थी वहां के लोग भयभीत हो जाते थे। उन्नीस सौ उनसठ में जब मऊतम आया, यानी कि जब बांस के पेड़ों पर फूल आए, तो चूहों की तादाद बहुत ज्यादा हो गई। उनकी संख्या करोड़ों में पहुंच गई थी। उन्होंने बेहिसाब फसलें खाईं और लगभग मिजोरम में अकाल की स्थिति पैदा हो गई। उस समय के मिजोरम के लोगों ने अपनी राज्य सरकार आसाम से सहायता की अपील की। बहुत अधिक सीरियस होकर आसाम ने उनकी बात नहीं सुनी। केंद्र सरकार ने भी इसे एक छोटी सी स्थानीय समस्या मानकर टाल दिया। मिजोरम के लोग अत्याधिक भुखमरी और फसल बर्बाद होने के शिकार हो रहे थे। वहां के कुछ लोग इस चीज से विचलित हुए कि भला क्यों वो एक ऐसे देश में रहें जो बुरे वक्त में उनका काम ही नहीं आ सकता। इन लोगों ने इकट्ठा होकर मिजो नेशनल फ्रंट नाम से एक समूह बनाया और तय किया कि मिजोरम भारत के साथ नहीं रहेगा। तभी भारतीय सेना ने अपनी असम रेजीमेंट की सेकंड बटालियन को डिसबेंडेड कर दिया, यानी उसके सभी सैनिक को बाहर निकाल दिया। एक दिन अचानक इन्होंने भारतीय सेना और भारत सरकार के कार्यकाल पर हमला कर दिया। कुल मिलाकर मिजोरम की स्थिति ये थी कि देश में बगावत हो चुकी थी और लगभग एक हिस्सा टूट गया था। इंदिरा गांधी सरकार ने मिजो नेशनल आर्मी के लोगों पर हवाई हमले का आदेश दिया। भारतीय वायुसेना के हवाई जहाज उड़े और मिजो नेशनल आर्मी के सभी लोगों पर बम बरसाए। ये भारत के इतिहास में पहली और आखिरी घटना थी जब भारतीय वायुसेना ने भारत के लोगों पर ही बम वर्षा की हो। इसमें कई लोग मारे गए। मिजो नेशनल आर्मी पूरी तरह से तबाह हो गई। भारत का दोबारा से मिजोरम पर नियंत्रण हो गया।